देश में समष्धान पृतेख नागरिग को जीने का आधिकार देता है हर व्यक्ति की कोशेश होती है कि वो और उसका परिवार सिहत मत रहे लेकिन कई भार चाहे याण चाहे उन्हें कई बिमारियां घेर लेती है और व्यक्ति को बिमारी से जादा अस्पताल में आने वाले बिलकरी चिंता रहती है प्रुधान मंतरी नरेंदर मोदी के ओर से आईश्मान भारत प्रुधान मंतरी जन आरोग योचना प्रारंब की गई है इसके अंतरगत उतलाखन प्रदेश के लगबग 5 लाख परिवारों को गंभीर बीमारी के इलाज के लिए प्रतीवर्ष 5 लाख रुपे तक की निशुल्ख चिकिस्सा सुवधा उपलब्ध कराई जा रही है पहाडों में पलायन और किसानों को उनके उत्पादू का उचित मोले ना मिलने की परिशानी दशको पुरानी है इनहीं दशको पुरानी समस्या का समाधान करते हुए मुख्यमंत्री श्रीत रिवेंद्र सिंग रावत ने जलागम प्रबंधन विभाग की ओर से संचालित ग्रामया दो परियोशना के अंतरगत एगरी बिजनस ग्रोथ सेंटर की शिरुवात की है एगरी बिजनस ग्रोथ सेंटर के द्वारा किसान अपनी किसान सम्बंधी समस्याओं का हल भी पा सकते हैं और अपने उत्पादों को उचित मूले पर बाजारों में भी बेच सकते हैं यह जो ग्रोथ सेंटर की जहारी परिकल्पना है ग्रोथ सेंटर्स पर किसानों को उननत बीच, फार्म मशीन एवं अन्य जरूरी वस्तु उपलब्ध करते हैं तथा उनकी उपज को एकत्रित करके उनकी पैकिंग और मार्केटिंग भी करते हैं जिससे किसानों के आई में व्रिधी आ रही है पूरे उत्राखंड राज्य में लगभग हर नियाए पंचायत स्तर पर ऐसे लगभग सो एगरी बिजनस ग्रोथ सेंटर्स खोले जा रहे हैं स्थानिया उत्पादों की राश्ट्रिय एवं अंतर राश्ट्रिय बाजारों में डिमांड को देखते हुए और खेती का सदूपयोग करते हुए सभी ग्रोथ सेंटर्स को अलग कॉंसेप्ट्स पर बनाया जा रहा है जो भी उत्पादों गरोथ सेंटर्स पर बनाया जिसमें लोग थोड़ा से भी माल गरोथ सेंटर्स पर पहुचाते हैं और अपना पूरा मुल्य लेकर घर जाते हैं स्थानिय उत्पादों जैसे की मंडुआ, कौडी, जंग्रो, लाल चावल, मक्के का आटा, चुलू का तेल, बुरांस, पुदीना, मल्ता, नीबू, आवले का जोस, अचार आदी की ग्रेडिंग, प्रोसेसिंग, पैकेजिंग कर मार्केटिंग की जाती है पहाडों में स्वरोशगार को बढ़ावा देने और किसानों के आए में वृद्धी लाने के लिए एगरी बिजनस ग्रोस सेंटर एक अदभुत और सराहनिय कदम है देश में समवधान प्रतिक नागरे को जीने का अधिकार देता है हर व्यक्ति की कोशिश होती है कि वह और उसका परिवार सिहत मन्द रहे लेकिन कई बार चाहे अंचाहे उन्हें बीमारियां घेर लेती है और व्यक्ति को बीमारी से जादा अस्पताल में आने वाला बिल चिंतित कर देता है आदर्निय प्रधान मंत्री श्री नरिंद्र मोदी जी द्वारा आईश्मान भारत प्रधान मंत्री जन आरो के योजना प्रारंभ की गई है जसके आंतरगत उतराखन प्रधेश के लगभग 5 लाख परिवारों को गंभीर बीमारी के इलाज ही तो प्रती वर्ष 5 लाख रुपए तक के निश्चुर्ग चिकस्सा सुविधा उपलब्द कराई जा रही है इस योजना को और आगे बढ़ाते हुए आदर्नियम मुख्यमंत्री श्री त्रिवेंदर सिंग रावत द्वारा अटल आईश्मान उतराखन योजना प्रारंभ की गई जिसमें लगब 18 लाख और परिवारों को भी अब प्रती वर्ष 5 लाख रुपए की निश्चुर्ग चिकस्सा सुविधा उपलब्द कराई जा रही है इस प्रकार अब उतराखन राज्ज के समस्त 23 लाख परिवारों को सामाने एवं गंभीर बीमारी के इलाज ही तो निश्चुर्ग चिकस्सा सुविधा प्राप्थ हो रही है